नमस्कार दोस्तों, जब mig23 2500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकते थे, लॉन्ग रेंज की बीवीआर मिसाइल्स को लॉन्च कर सकते थे और रिक्वायरमेंट के अनुसार अपने विंग्स को भी एडजस्ट कर सकते थे, तो फिर इन्हें इतना जल्दी रिटायर क्यों किया गया, जबकि इससे पुराने mig21 आज भी उड़ाए जा रहे हैं। साथ ही इसी वीडियो में जानेंगे कि भारत के पहले एयरक्राफ्ट कैरियर में अमेरिकी सुपर कैरियर की तरह Catapult सिस्टम लगा हुआ था, तो भारत ने अपने नए एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant में इस टेक्नोलॉजी को क्यों नहीं लगाया। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर जिनका सही नाम नहीं पता लग सका, उनका सवाल है कि mig23 इतना अच्छा फाइटर जेट था तो भारत ने रशिया से क्यों नहीं खरीदा। दोस्तों mig23 fighter jet एक इंजन वाला वेरिएबल ज्योमेट्री वाला फाइटर जेट है, जिसके विंग्स को जरूरत के अनुसार सीधे या पीछे की तरफ किया जा सकता है। mig23 में एक पावरफुल 127 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाला इंजन लगाया गया था, जिससे यह mig23 2500 किलोमीटर पर आवर की तेज स्पीड से उड़ सकता है। एक्सटर्नल फ्यूल टैंक्स की सहायता से इसकी रेंज 2800 किलोमीटर तक है। यह एक छोटे 500 मीटर के रनवे से भी टेक ऑफ कर सकता है और इसमें 60,000 फीट तक के एल्टीट्यूड तक पहुंचने की काबिलियत है। जब टेक ऑफ और लैंडिंग के समय कम स्पीड पर ज्यादा अच्छी लिफ्ट चाहिए तो इसके विंग्स सीधे हो जाते हैं और जब तेज स्पीड पर एयर ड्रैग को कम रखना हो तो इसके विंग्स पीछे की तरफ मुड़ जाते हैं। mig23 इतना जबरदस्त फाइटर जेट साबित हुआ कि इसकी 5000 से ज्यादा यूनिट्स बनाई गई, 20 से अधिक देशों ने इसे खरीदा। mig23 को इंटरसेप्टर रोल के लिए बनाया गया था ताकि ये अपनी तेज स्पीड का फायदा उठाकर जल्दी से दुश्मन के फाइटर जेट्स और उनके बॉम्बर जेट्स को ट्रैक कर सके। इसे mig21 की रिप्लेसमेंट के लिए बनाया गया था। mig21 तेज स्पीड से तो उड़ सकता था, लेकिन इसकी रेंज सिर्फ 600 किलोमीटर तक थी। साथ ही इसे काफी तेज स्पीड पर लैंड करवाना पड़ता था, जो काफी रिस्की होता था। mig23 में ये सभी कमियां दूर कर दी गई थी। mig23 की रेंज 2800 किलोमीटर तक बढ़ाते हुए इसमें बेहद पावरफुल लॉन्ग रेंज का RP-23 radar लगाया गया था। यह सोवियत यूनियन की तरफ से पहला ऐसा फाइटर जेट था जिसमें 80 से लेकर 100 किलोमीटर की लॉन्ग रेंज वाली बीवीआर मिसाइल्स लगाई गई थी। दोस्तों सवाल में पूछा गया है कि भारत ने mig23 क्यों नहीं खरीदा, तो ऐसा नहीं है। भारत ने mig23 की 4 स्क्वाड्रन्स यानी लगभग 72 फाइटर जेट्स को सोवियत यूनियन से खरीदा था। इन्हें 1981 से इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया गया था।
mig23 भारत की तरफ से ऐसा पहला एयरक्राफ्ट था जो लेह जैसे सबसे ज्यादा ऊंचाई वाले एयरफील्ड से भी ऑपरेट कर सकता था। mig23 ने 1985-86 में सियाचिन ग्लेशियर में हुए ऑपरेशंस में भी भाग लिया था। mig23 ने कारगिल की लड़ाई में भी अच्छी भूमिका निभाई थी। लगभग 30 इयर्स तक अपनी सर्विसेज देने के बाद 2009 में mig23 fighter jets को इंडियन एयरफोर्स से रिटायर कर दिया गया। दोस्तों mig23 जब mig21 से ज्यादा तेज उड़ सकते थे, ज्यादा रेंज भी रखते थे, ज्यादा रेंज की बीवीआर मिसाइल्स भी कैरी कर सकते थे, तो उसके बाद भी इन्हें जल्दी रिटायर कर दिया गया, जबकि इनसे पहले लिए गए mig21 अभी भी उड़ाए जा रहे हैं। ऐसा क्यों, ये भी जान लेते हैं। पहला रीजन यह था कि इसे उड़ाना आसान नहीं था। ज्यादा तेज मैन्यूवर्स करते समय ये अनकंट्रोल्ड तरीके से स्पिन करने लग जाते थे, यानी तेजी से घूमने लग जाते थे, और तेज मैन्यूवर्स के कारण कम स्पीड हो जाने के कारण ये स्टॉल भी हो जाते थे और इनके क्रैश होने की संभावना बढ़ जाती थी। इसीलिए पायलट्स इसे उड़ाना पसंद नहीं करते थे और अगर उड़ाते भी थे तो इसकी पूरी कैपेबिलिटी का इस्तेमाल नहीं कर पाते थे। दूसरे कारण की बात करें तो इनको दुनिया भर में जल्दी रिटायर कर दिया गया था। इसका एक बड़ा रीजन ये था कि ये बहुत जल्दी आउटडेटेड हो गए थे और इनसे अच्छे फाइटर जेट्स मार्केट में आ चुके थे। एक समय इनका अलग ही जलवा था। सीरिया की एयरफोर्स के mig23 एमएस जेट्स ने 1974 में दो इजरायली फैंटम जेट्स को मार गिराया था। ये फैंटम जेट्स इजराइल ने अमेरिका से लिए थे। इनसे डरकर कुछ समय तक इजराइल की एयरफोर्स को अपनी एयर एक्टिविटीज भी बेहद कम करनी पड़ी। इराकी एयरफोर्स के mig23 एस वेरिएंट ने भी ईरान की एयरफोर्स के कई फाइटर जेट्स को डिस्ट्रॉय किया था, जिनमें ईरान के F4 phantom jets भी शामिल थे। लेकिन फिर इजरायली एयरफोर्स को अमेरिका से न्यू जनरेशन के F-15 fighter jets मिलने शुरू हो गए। दो इंजन वाले और काफी ज्यादा स्पीड वाले F-15 fighter jets का मुकाबला mig23 नहीं कर पाए और जल्दी ही इन्हें आउटडेटेड माना जाने लगा। हालांकि सोवियत यूनियन ने बाद के mig23 वेरिएंट्स में काफी सुधार किया और इनकी अनकंट्रोल्ड स्पिन और स्टॉल होने की समस्या भी समाप्त हो गई, लेकिन इनके ये लिमिटेड अपग्रेड्स इसे ज्यादा समय तक टेक्नोलॉजी के हिसाब से रेलिवेंट नहीं रख पाए। इतने अपग्रेड्स के बाद भी ये 3.5 जनरेशन तक ही एडवांस्ड हो सके, जबकि अब F-15 व F-16 जैसे फोर्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स बन चुके थे, जिनका सामना mig23 जेट्स नहीं कर पा रहे थे। हालांकि जरूरत पड़ने पर mig23 2900 किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए अचीव कर सकते थे और इनका एक्सेलरेशन यानी तेजी से हाई स्पीड तक पहुंचने का समय भी ज्यादातर अमेरिकी फाइटर जेट से अच्छा था, लेकिन रडार, एवियोनिक्स, जैमर्स और मिसाइल्स के मामले में ये लगातार पीछे छूटने लग रहे थे। भारत की बात करें तो दोस्तों mig23 भले ही बेहतरीन परफॉर्मेंस वाला फाइटर जेट रहा हो, लेकिन 1985 में ही सोवियत यूनियन ने इनका प्रोडक्शन बंद कर दिया था। यानी 1981 में जब भारत ने mig23 खरीदने शुरू किए थे, उसके सिर्फ चार वर्ष बाद ही इसका प्रोडक्शन बंद हो जाने के कारण इसके स्पेयर पार्ट्स की सप्लाई ठीक से नहीं हो पाई। अक्सर स्पेयर पार्ट्स की कमी के कारण mig23 को ग्राउंडेड रखना पड़ रहा था। इसके अलावा सबसे ज्यादा सिरदर्द देते थे इसके इंजन, जो अक्सर खराब हो जाते थे या उनकी परफॉर्मेंस डाउनग्रेड हो जाती थी। भारत के द्वारा लिए गए इन mig23 जेट्स का क्रैश रेट इतना ज्यादा था कि 2009 आते आते आधे से ज्यादा mig23 तो क्रैश होकर समाप्त हो चुके थे। इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ती ही जा रही थी और इंडियन एयरफोर्स इनसे पीछा छुड़ाना चाहती थी। इसी कारण 2007 तक इसकी तीन स्क्वाड्रन हटाई जा चुकी थी और लास्ट स्क्वाड्रन 2009 में रिटायर कर दी गई। इनकी रिप्लेसमेंट के रूप में यानी इनकी जगह लेने के लिए इंडियन एयरफोर्स ने सोवियत यूनियन से ही mig29 जेट्स खरीदने शुरू कर दिए थे, जो सुपीरियर परफॉर्मेंस देते थे। दो इंजन के होने के कारण इनका क्रैश रेट भी कम है और इसके एवियोनिक्स, जैमर्स और हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले इसे अमेरिकन फोर्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स के मुकाबले काफी दमदार बना देते हैं। तेजस अग्रवाल जी का सवाल है कि जब पुराने INS Vikrant में अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर की तरह कैटापुल्ट टेक्नोलॉजी थी तो इसे नए बनाए गए INS Vikrant में क्यों नहीं लगाया गया? दोस्तों, भारत का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant था, जिसे 1961 में Indian Navy में शामिल किया गया था। यह वास्तव में मैजेस्टिक क्लास का लाइट फ्लीट कैरियर था, जिसे ब्रिटिश नेवी के लिए बनाया जा रहा था। दूसरा विश्व युद्ध तो समाप्त हो चुका था, इसलिए अब ब्रिटिश नेवी को इसकी जरूरत नहीं थी, इसी कारण इसे पूरा नहीं किया गया। भारत ने इस इनकम्प्लीट कैरियर को 1957 में खरीद लिया और फिर इसे पूरा करवाया गया और 1961 में जब यह पूरी तरह से तैयार हो गया तो इसे Indian Navy में शामिल कर लिया गया। 19,200 टन वजनी इस INS Vikrant aircraft carrier की लंबाई 210 मीटर थी। यह 46 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल कर सकता था और इसकी रेंज 22,000 किलोमीटर तक थी। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह थी कि इसमें स्टीम बेस्ड Catapult सिस्टम लगाया गया था, जो भारी फाइटर जेट्स को पूरे फ्यूल और मिसाइल्स के लोड के साथ टेक ऑफ करवा सकता था, लगभग वैसे ही जैसे अमेरिकी सुपर कैरियर के कैटापुल्ट काम करते हैं। इसी Catapult सिस्टम की सहायता से इस पर Breguet Alice carrier based anti submarine warfare aircraft operate करते थे। साथ ही अटैक रोल के लिए सी हॉक जेट्स भी इसी Catapult सिस्टम से टेक ऑफ करते थे। Catapult सिस्टम काफी इफेक्टिव तो होते हैं, लेकिन ये काफी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करते हैं और इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफी ज्यादा रहती है। आगे चलकर 1978 में सी हॉक और उसके बाद 1987 में ब्रिगवेट एलिज जेट्स को भी रिटायर कर दिया गया। इनके रिटायर होने के बाद INS Vikrant का Catapult सिस्टम किसी काम नहीं आ रहा था।
बाद में INS Vikrant में रिफिट प्रोसेस के तहत नए बॉयलर्स, एवियोनिक्स, रडार्स और एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम्स भी लगाए गए। इन नए सिस्टम्स के लिए ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए थी, लेकिन काफी इलेक्ट्रिसिटी तो इसके Catapult system को ऑपरेशनल रखने में ही खर्च हो जाती थी। फिर 1983 में INS Vikrant के लिए नए सी हैरियर फाइटर जेट्स खरीदे गए, जो शॉर्ट टेक ऑफ और वर्टिकल लैंडिंग की काबिलियत रखते थे। ये अपने थ्रस्ट वेक्टरिंग इंजन नोजल्स की सहायता से छोटे रनवे से टेक ऑफ कर सकते थे। इन्हें Catapult system की जरूरत नहीं थी। तो फाइनली ये डिसाइड किया गया कि INS Vikrant के डेक को मॉडिफाई करके इसमें से कुछ काम नहीं आ रहे Catapult system को हटाया जाएगा और इसकी जगह पर स्की जंप बेस्ड रैंप तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से INS Vikrant एक steam catapult based aircraft carrier से ski jump based aircraft carrier बन गया। ये चेंजेस हमारी रिक्वायरमेंट के लिए जरूरी थे। भारत के पास स्टीम Catapult की टेक्नोलॉजी है, लेकिन इसे काफी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए और इसके बॉयलर्स, कंट्रोल सिस्टम व एक्चुअल स्टीम Catapult के लिए काफी जगह भी चाहिए। फिर इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत ज्यादा है। इसी सब को देखते हुए नए बनाए गए INS Vikrant में Catapult system को ना लगाकर स्की जंप बेस्ड रैंप को ही लगाया गया। INS Vikrant पर फिलहाल mig29k jets operate करते हैं, जिनका थ्रस्ट टू वेट रेशियो काफी अच्छा है और ये अच्छी क्वांटिटी में फ्यूल और मिसाइल्स को लेकर स्की जंप सिस्टम से टेक ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर भारत आगे चलकर न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर बनाता है तो Catapult system के लिए काफी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने में कोई समस्या नहीं आएगी और तब इस तरह के Catapult system का सही फायदा भारत को मिल सकेगा। फिलहाल तो भारत ने कॉस्ट को कम रखने व मेंटेनेंस के खर्चे को भी कम रखने के लिए INS Vikrant को स्की जंप बेस्ड रैंप के साथ ही बनाया है। दोस्तों, यहां एक बात और नोट करने लायक है कि जिस ब्रिटेन ने इस स्टीम Catapult वाले INS Vikrant को बनाया था, वहां भी जो अब नए एयरक्राफ्ट कैरियर बन रहे हैं उनमें उनकी आवश्यकता के अनुसार स्टीम Catapult ना लगाकर स्की जंप बेस्ड रैंप ही तैयार किए गए हैं, ताकि उन पर F-35 का B variant short take off कर सके और वर्टिकल लैंडिंग भी करवाई जा सके। दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल जिनके सटीक फैक्ट बेस्ड जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।